पूरश करी मामला सके अनिया गालाव जानव जातर की भैंस दूद नहीं दे रही तो लेकर भैंस मलिक नाइगां ठाने मेंप न पहुंच गया और नाइगां ठान प्रभारी राजेंधर सिंगर से गोहाल लगाई कि सहाब मेरी भैस दूद नहीं दे रही है आप कुछ मदद करें अब भैस मालिक को मासूम कहें या मांसिक रूप से कमजोर फिलाल समद में नागान थानप्रभारी राजींद्र चौहान ने कहा है कि भैस मालिक मासूम नजर आता है खास बात यह है कि बाब अब दिया है यह बाबुलाल जाटों है पीता चोटे लाल जाटों उम्र पैतालिस दा न्या गाउं के ही निवासी है आज दोबहर में न्या गाउं थाने में पहले पहुंचे थे थाना प्रभारी के सामने पस्तित हुए थे इन्होंने बताय कि इनकी भैस दुआने नहीं मतलब इनकी भैस दूद नहींने देव है एस इनों ने शिकायत की थाना प्रभारी सिन्य मदद की पिर उसके बाद लगब भग तीन-चार गंटे के बाद ये भैस लेकर के ही थाने में पहुँच गे और थाना प्रभारी सिन्हों ने बताया कि भैस दुखाने नहीं दे रहे हैं हमें आपसे मदद चाहिए तो हलाकि थाना प्रभारी ने उनसे बात की एसा कुछ तो लगा नहीं कि जैसे मानसी ग्रूप से विच्छिप्त हूं मासुम जरूर लगे हैं उनकी बातों से एसा लगा